प्रकाशित वाक्य के खुलासा कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। बहुत सारी बातें रेवलेशंस के बारे में हम डीपली बात कर रहे हैं, लगातार आप देख भी रहे हैं, बहुत खुशी हो रही है। बहुत से सवाल कीजिए, कमेंट्स को शेयर कीजिए। ग्लोबली इस कार्यक्रम का बहुत स्वागत हुआ है। हमारी खुशी इसी में है कि आप इसका अध्ययन कर रहे हैं। आज भी from Heavenly Ladders Ministry Brother Jagan has come. Let's ask him a few questions. Brother Jagan, welcome to the program.
धन्यवाद।
हम बहुत सी बातों को देख रहे हैं और हम सीख भी रहे हैं। हम ये टेक्निकली एक bible क्लास के जैसा ही है और जब हम इसके अंदर जाते हैं तभी हमें पता चलता है कि हम जितना इसे अंडरस्टैंड करते हैं उतना ही इसे मिसअंडरस्टैंड भी करते हैं, समझ में आता है। आपने पिछले एपिसोड में कुछ बा, बात की थी, मैं उसे सवाल के तौर पर पूछना चाहता हूँ। आमतौर पर Bible is gospel, go and spell ऐसा कहता है गॉस्पेल, और लेकिन रेवलेशन जो है ये अब थोड़ा सा डिफरेंट है, ऐसा आपने कहा। ऐसे ये revelation is not for everyone, ये जो है सेलेक्टिव चर्च के लिए लिखा गया है, ऐसा ही रेवलेशन वन शुरू होता है, लेकिन it is part of the gospel. ये मेरा सवाल है, इसके बारे में आपका क्या राय है, ये बताइए।
अब देखिए, ये जो सुसमाचार है वो क्या है? अब बहुत से जो लोग हैं वो फुल गॉस्पेल कहते हैं।
जी।
bible में ऐसा कोई गॉस्पेल नहीं है, सिर्फ गॉस्पेल है।
हम्म। ओहो,
फुल गॉस्पेल तो फिर हाफ गॉस्पेल भी आएगा, एक चौथाई गॉस्पेल आएगा, इसकी संभावना नहीं है।
तो गॉस्पेल का मतलब एक
सुसमाचार तो एक है, गॉस्पेल क्या है यही तो विषय है।
हम्म
यानी गो एंड स्पेल इस तरह से हम आसान शब्दों में कहते हैं। हिंदी में सुसमाचार शब्द है। सुसमाचार क्या है? मेरे लिए मसीहा आए, मेरे पापों के लिए वो मर गए, मेरे पापों का बोझ उठाया और मृत्यु पर जय पाकर फिर से जी उठे हैं।
हम्म।
वो उठाए गए और वो वापस आएँगे। इन चारों को मिला के बनता है गॉस्पेल। ये चारों सुसमाचार है। मेरे लिए कोई आया ये सुसमाचार है, मेरे लिए कोई मरा ये सुसमाचार है, मेरी मृत्यु को कोई जीत कर जी उठा है ये सुसमाचार है, वैसे वो परमेश्वर वापस आएँगे यही तो सुसमाचार है। इन चारों को मिलाकर ही गॉस्पेल है। देखिए, जबकि यीशु मेरे लिए आए थे, मेरे लिए मरे थे, अगर यहीं पर रुक जाए तो ये सुसमाचार मेरे लिए आधा होगा।
वहां पर थोड़ा सा थोड़ा सा खटक रहा है।
जी हाँ। अब देखिए, एक समय में, यानी 20 या 30 साल पहले की बात, अगर कोई कन्वेंशन होता था, पहले दिन पापों की क्षमा के बारे में कि यीशु कैसे पाप क्षमा करते हैं, और फिर दूसरे दिन बपतिस्मा और ऐसे विषयों पर सिखाते थे, फिर तीसरे दिन यीशु के आगमन के बारे में बताते थे। आप पुराने गीतों की किताब देखिए, कैसा भी गीत हो, अंत में उसके आगमन की पंक्तियां जरूर होती थी, क्योंकि सुसमाचार में इन सारी बातों का समावेश है। ये चारों होना चाहिए।
वो कॉम्बिनेशन।
ये कॉम्बिनेशन, ये कॉम्बो, आज की भाषा में कहे तो ये कॉम्बो है।
आज क्या हो गया है देखिए, दिन ब दिन ये जो है सिर्फ सुसमाचार का मतलब क्या है? यीशु आए, मरे, पापों को क्षमा किया, हमें आशीष देंगे, ये सुसमाचार है। अब उसके बाद देखिए वो तो जी उठे और ये बताना तो कलीसिया का काम हो गया है। आगमन के बारे में बात करना शिक्षक का काम हो गया है। बाइबल के शिक्षक ही आगमन के बारे में सिखाएँगे, ऐसे वो सोचते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इन चारों को मिलाकर सुसमाचार है, क्योंकि अब हम ऐसी बात नहीं करते हैं तो और कोई रास्ता नहीं होने के कारण हम केवल आगमन के बारे में कहते हैं।
हम्म।
अब मुझसे पूछेंगे तो देखिए अब मैं क्या करने लगा हूं, मैं उसे सुसमाचार नहीं कहता, बस शिक्षा कहता हूं। अब सुसमाचार और शिक्षा अलग-अलग होने लगी,
लेकिन प्रभु से जिस तरह बनाया वो वैसा नहीं है।
बनावट वैसी नहीं है। इन चारों को मिलाकर ही ये सुसमाचार बनता है।
हम्म।
तो अभी हम अंत के समय में इन चारों को मिलाकर बताएँ, ऐसा कहने से ही वो सही होगा, वही सच्चा सुसमाचार होगा।
लेकिन रेवलेशन को लिखा गया है चर्च के सदस्यों के लिए, हाँ, उसी में एक डिफरेंस है।
जी। अब देखिए यहाँ पर वो आएँगे ऐसे बताया है, उनके आने तक क्या-क्या होगा, क्या-क्या करेंगे, ये तो गहरी बात है।
हम्म। हम्म।
दस आज्ञाएँ जो हैं वो तो सभी को बताई गई थी, उसे तोड़ने वालों का क्या न्याय होगा इसे मूसा और हारून को अलग से बताया गया था। ये अलग लेवल है।
उसमें भी लेवल्स है।
तू हत्या नहीं करना, माता-पिता का आदर करना, व्यभिचार नहीं करना, देखिए ये सब दस आज्ञाएँ हैं। इन दस आज्ञाओं को मानेंगे तो फिर क्या सिखाया जा रहा है? अपने पापों के लिए क्या बलिदान करना है, क्या देना है, ये सब कुछ बताया गया है। ये जो कर रहे हैं उसे सिखाने वाले अलग शिक्षक हैं, वो सिखाने वाले हैं। वैसे ही ये है हम जो चर्चा कर रहे हैं, चारों मिला के सुसमाचार है। जब ये कलीसिया में आते हैं तो सिखाने के लिए बहुत कुछ है। मैं यही तो कहता हूं, कलीसिया में भीतर आने के लिए सुसमाचार है, अंदर आने पर प्रकाशित वाक्य। यानी अगर इस तरह से ये बंटवारा अगर सही हो गया तो लोगों को सब कुछ मिल जाएगा।
तो हमारे कार्यक्रम को जो लोग देख रहे हैं, जो चर्च में गहराई से जाते हैं, वो इसे और पसंद करके और गहराई में जाएँगे, ऐसा एक समझ है।
जी, यानी जो हमने सीजन वन में देखा वो सुसमाचार है, जनरल सीजन टू प्रकाशित वाक्य।
जनरल।
अगर ऐसे देखें तो समझने में बड़ी आसानी होगी।
पिछले एपिसोड में हमने चैप्टर नाइन के बारे में देखा, उसमें हमने वी लेफ्ट सम पोर्शन, तो तो वहाँ से शुरू कर सकते हैं। सो रेवलेशन चैप्टर नाइन में Sixth trumpet के बारे में हम देख रहे हैं, तो आगे हम इसकी और गहराई से जाएँगे।
अब इसकी गहराई में जाने के पहले एक विषय के बारे में बता दूँ, और वो ये है, इस प्रकाशित वाक्य की इस किताब को अच्छे से पढ़ना होगा। एक के बदले दो, दो के बदले तीन बार पढ़ना होगा।
It is not a request, ये एक कर्तव्य है।
जी हाँ, अगर इसे दिलचस्पी के साथ में पढ़ते हैं, इसे समझने की इच्छा रखने वाले केवल प्रोग्राम देखने से ही काम नहीं चलेगा।
हम्म।
इस किताब को अच्छे से पढ़ना जरूरी है, और इसी के साथ दानियल को भी पढ़ना चाहिए। जानते हैं
पढ़ना है और वो भी उसे कैसे पढ़ना है वो भी जी,
वो भी बताया गया है, कैसे पढ़े ये बताया गया है, लेकिन पढ़ना होगा।
लेकिन हम डैनियल को छोड़ भी नहीं सकते ना।
जी हाँ, ये दोनों एक कॉम्बो है, इन दोनों को जोड़ने पर ही समझ पाएँगे।
हम्म, कॉम्बो, हाँ, <laughs> समझ पाएँगे।
यानी इस तरह है।
डैनियल पढ़ने के बाद इसे पढ़ना है कि इसके बाद डैनियल को पढ़ना है?
जी देखिए, अगर इसे पहले पढ़ ले तो ये आसान होगा, क्योंकि दानियल की जो किताब है पूरी तरह से इसराइलियों के लिए लिखी गई है, यहूदी लोगों के लिए ये लिखी गई है।
इजी, ओके। पुराने नियम में
दानियल पढ़ने में आसान है, इसमें पहले छह अध्याय तो इतिहास है और फिर बाद के छह जो अध्याय हैं उसमें ये प्रकाशन है और यहाँ पर पूरा खुलासा है।
स्टोरी के जैसा होगा। हाँ,
मैं क्यों इसे पहले पढ़ने के लिए कह रहा हूँ? क्योंकि इसकी हर एक बात आपका ही विषय है।
ओहो,
ये नए नियम का विषय है। इस नए नियम के विषय का एक सप्लीमेंट तो वो है।
जी।
साथ में पढ़े तो आसानी से समझेंगे।
जी,
ये मुश्किल तो है, पर असली बात यही है।
हम्म, नए नियम में,
नया नियम। साइड डिश जो है वो चाइनीज रख सकते हैं, लेकिन मेन डिश जो है वो तो भारतीय खाना होना चाहिए।
हम्म हम्म,
यही बात है। ये थोड़ा हेवी होगा या फिर लाइट भी हो सकता है, लेकिन आपको यही पढ़ना होगा। इस तरह से पढ़ेंगे तो आसान होगा।
जी। डैनियल में एक सवाल उठता है, वो सवाल पूछने के बाद क्या हम अंदर चले क्या जरा देखिएगा, क्योंकि टाइम शॉर्ट है, मैं इसे छोटा करता हूँ। और वहां पर वो अपनी इच्छा से रिवील कीजिए ऐसा कह रहे हैं डैनियल, लेकिन अंत में बस तुम्हारे लिए काफी है ऐसा कहकर समाप्त कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर अपोस्टल जॉन के लिए बहुत सी बातें पूछे बिना ही रिवील कर रहे हैं। इस ये जो एंगल है इसे हम कैसे समझे?
स्वर्ग के हिसाब से आपकी एक अलग कैपेसिटी है और मेरी अलग कैपेसिटी है, यानी यही वॉल्यूम है, यानी इतनी मात्रा में यही कर सकते हैं, यही बात है।
एक, एक लोड है, हाँ, लेकिन मैं इच्छा से पूछ रहा ना, मुझे इतना दीजिए करके।
पर आपके पास जगह नहीं है।
ओ अच्छा, कैपेसिटी की बात। <laughs>
<laughs> मुझे इसमें इतना रखना है, लेकिन नहीं रख पाएंगे, यानी जितनी जगह है उसमें आप उतना ही रख सकते हैं। तो देखिए, परमेश्वर ने पुराने नियम में दानियल को इतना ही देना तय किया था, उससे ज्यादा जरूरत नहीं थी।
उस एरा के लिए वो काफी है।
उस समय के लिए काफी था, इतना ही चाहिए था। नए नियम की कलीसिया के लिए इसे देना है, यूहन्ना को देना है, यूहन्ना को ये पूरा देना होगा।
हम्म,
हमारे लिए एक और प्रकाशित वाक्य नहीं है, यही फाइनल है।
जी, ओके,
तो इसमें सब कुछ दे दिया है। इसका अर्थ क्या है?
हम्म,
यानी जिसको जितना देना है उतना दे दिया है। ये तो पहले से ही तय किया गया था,
वो भी प्लान करके टाइमिंग, हाँ,
सब कुछ पहले से तय किया था। Timeless God created the time world, जिसका आदि ना अंत हो, वो आदि और अंत को बनाते हैं। Timeless God created the time world.
Hmm,
Timeless में बैठकर टाइम को बनाना ये तो बहुत ही आसान है, उसने वही तो किया है।
हम्म, जी,
तो इसमें जो कुछ हमारी ज़रूरत थी वो सब कुछ दे चुके हैं। तो अभी हम कहाँ जा रहे हैं?
नाइन चैप्टर,
देखिए, नौवें अध्याय में वचन 15 से 15, 16, 17, 18, 19 तक हम यहाँ पर देखेंगे, इस एपिसोड में मनन करेंगे।
जी,
ये क्या कहता है? देखिए, एक तिहाई जो लोग हैं वो कैसे मारे गए, पिछले एपिसोड में हमने ये देखा है। यानी वो किस तरह से मारे गए, उन्हें किस तरह से मारा गया, ये तो वचन 18 में बताया गया है। उन तीनों महामारियों अर्थात आग और धुएं और गंधक से जो उनके मनुष्यों की एक तिहाई मार डाली गई। आग किस वजह से होती है, धुआं किस वजह से होता है, गंधक किस वजह से होता है। अब यहाँ पर इन तीनों के मिलने की वजह से एक तिहाई मारे गए। खासकर देखिए, ये तो हमारे सोच विचार की बात है, ये सही है ये नहीं कहता, पर मैं सोचता हूँ अगर आप न्यूक्लियर वेपन्स को देखें तो उनमें ये तीनों भी होते हैं। इंग्लिश में वचन अठारह क्या कहता है?
Third of mankind was killed by these three plagues, by the fire and the smoke and the brimstone which proceeded out of their mouth.
Brimstone इस तरह से कहता है ना, गंधक।
जी।
अब ये जो है, ये तो बारूद और बम जैसी चीज़ों में अधिक उपयोग किया जाने वाला मटेरियल है। तो देखिए, ये अलग अलग है, आग, धुआँ, गंधक। आग की वजह क्या है? वाइल्ड फायर के बारे में कहता हूँ। जंगल में अचानक आग लगती है। 2021 में ऑस्ट्रेलिया के जंगल में आग लग गई थी।
हम्म।
उसमें कोला नाम की एक प्रजाति नष्ट हो गई।
हम्म।
उसमें कोला नाम की एक न्यूज़ में देखा होगा।
हम न्यूज़ में दर्ज हुआ था हाँ।
उसके बाद कनाडा में बड़े जंगल में आग लग गई थी। उसके पहले देखे तो हेटी द्वीप में आग लग गई थी। तो ये ऐसे आग से होने वाली मृत्यु है। यहाँ पर एक बात हमें नहीं भूलनी चाहिए, एक साल के लिए, एक महीने के लिए, एक दिन के लिए है, वो समय है।
वो टाइमिंग।
ऐसी आग अगर एक हफ्ते तक जलती रही तो
हम्म। वहाँ बैठेगा वो टाइमिंग जो है।
जी, अगर आप उस समय को देखें तो ऑस्ट्रेलिया में आग फैल गई। जब ये आग लगी तो लोग आग में जलकर मरे और कुछ लोग तो आग से बाहर निकल आए। जो धुआँ है ना, स्मोक, उससे जो धुआँ उठा उसके प्रभाव से श्वास लेने में परेशानी हुई और इस परेशानी के कारण लोग मर गए।
वो इफेक्ट्स। हम्म।
ये एक किस्म की मृत्यु है। आग एक तरफ है, धुआँ एक तरफ है। तीसरा है गंधक, जिसे हम ब्रिमस्टोन कहते हैं, यह आसमान से भी बरसता है। यानी देखिए, लूत के समय में सदोम और अमोरा में क्या गिरा था, चलिए उसके बारे में देखते हैं। उत्पत्ति की किताब में अध्याय 19 से पढ़ते हैं, 19 चैप्टर। यानी जब हम इससे पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि उसने मुड़ के देखा। मुड़ के देखते वक्त क्या देखा इसके बारे में वचन बताता है। यहाँ हम वचन 24 पढ़ते हैं, उत्पत्ति 19:24 में।
Then the Lord rained on Sodom and Gomorrah brimstone and fire from the Lord out of heaven. वही ब्रिमस्टोन,
वही ब्रिमस्टोन, वही आग, सेम थिंग।
वही चीज। हाँ।
सदोम अमोरा में जो हुआ था वही सब कुछ यहाँ पर आने वाला है। अब इन दोनों के मिलने से ही, यानी इससे एक तिहाई मनुष्य मारे जाएँगे। उस समय तो सदोम अमोरा दो शहर ही थे।
हम्म।
इस तरह से कह रहा हूं कि लोग इसे समझ सकें। हिरोशिमा, नागासाकी, केवल ये दो शहर बम गिरने से नाश किए गए।
जी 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 हाँ।
एक समय में एटॉमिक बम गिराया था, आज तक है।
उसकी वजह से जो, जो आ,
यही बम तीसरे वर्ल्ड वॉर में यूज होगा तो कैसे यूज करेंगे? उस समय अमेरिका के पास केवल ये था, केवल यही था, उससे दो शहर नाश हुए।
उससे भी
आज जिन देशों के पास यह, वो तो 16 से ज्यादा हैं, वो उपयोग करेंगे तो फिर क्या होगा? वही इफेक्ट होगा वर्ल्ड वाइड।
तब तो हम्म।
सदोम अमोरा तो दो शहर थे, अब वही effect all over the world.
देखिए, अल्बर्ट आइंस्टाइन से एक सवाल पूछा गया। लोगों को ये आइस ब्रेक जैसे बताता हूँ। सवाल पूछा गया, थर्ड वर्ल्ड वॉर कैसा होगा, कैसे लड़ेंगे, उसके प्रभाव क्या होंगे, इस तरह से पूछा गया। और उस समय आइंस्टाइन ने कहा, थर्ड वर्ल्ड वॉर कैसे होगा नहीं जानता, फोर्थ वर्ल्ड वॉर कैसे होगा ये मैं जानता हूँ। लोग तो लकड़ी, पत्थर और भालों के साथ में लड़ेंगे। लोग समझ नहीं पाए तो पूछा ऐसा क्यों होगा? थर्ड वर्ल्ड वॉर में ही ज़्यादातर जो मनुष्य हैं वो मर जाएँगे।
हम्म।
उसके बाद लड़ने के लिए मनुष्य बहुत कम रह जाएँगे। थर्ड वर्ल्ड वॉर में इतने लोगों को मार दिया जाएगा और ऐसे स्तर के हथियार बन गए हैं। आज अगर इन शब्दों को देखें तो ये बिल्कुल सही है।
हम्म।
ब्रिमस्टोन, आग, धुआँ, ये सभी युद्ध में उपयोग किए जाते, ये महत्वपूर्ण बात है।
हम्म।
लेकिन ये तो आगमन के बाद में होगा, ये हमें बताना है।
जी।
इसके बारे में ज़रा सोचिए।
एक और आश्चर्य की बात है कि प्रभु ने जब इस भूमि को बनाया, देखिए वो ये ये सब जो है मैन मेड क्रिएशंस, ये जो वेपन्स है ना वो सब, प्रभु ने तो अच्छी तरह इसका सृजन किया और कहा कि ये सबको आप यूज़ करो और आनंद लो। और जब हम इसके बारे में सोचते हैं तो पता चलता है कि ओरिजिनल प्लान में प्रभु ने अच्छा ही सोचा है, हमने हमने ही क्रिएट करके इस तरह कर दिया, इस तरह कर दिया, ऐसा एक ऐसा समझ में आता है।
नहीं नहीं, एक और बात समझनी होगी। परमेश्वर जो है, ये जो रचना करते हैं उनको मिटा भी सकते हैं।
हाँ, वो वो तो ओके है।
आप अपने बेटे को फ़ोन लेकर देते हैं, अगर वो उसका मिसयूज़ करता है तो फ़ोन लेके उसे तोड़ने का भी अधिकार आपका ही है।
हाँ जी, मैं फ़ोन वापस ले लूँगा। करेक्ट,
ऐसा क्यों किया, इस तरह से आपका बेटा पूछ नहीं सकता है।
क्योंकि उसे पता है कि उसका उसने मिसयूज कर दिया।
उसका मिसयूज़ करना एक तरफ है, मेरे पिताजी ने मुझे लेकर दिया है, वो उसे तोड़ने का भी अधिकार रखते हैं, ठीक है ना?
करेक्ट,
ये भूमि परमेश्वर ने मनुष्य को रहने के लिए दी थी, मिसयूज़ किया गया।
करेक्ट
इन 6000 साल में इसका बहुत मिसयूज़ किया गया है। भूमि जो है वो तो अत्याचार और क्रूरता से भरी है, ये वचन कहता है। अब देखिए, इस धरती को चाहे पिता कितने भी प्रेम से भरे हो, इसे मिसयूज करके मेरा बेटा बिगड़ रहा है, इस तरह से उसका भविष्य प्रभावित होगा, तो अपने आप हर पिता क्या करेंगे?
जी, उनको ये अधिकार है।
पैसा जाए तो जाए, उनको यह अधिकार है ना। मैं आपसे यही कह रहा हूं, इस भूमि की रचना करते समय न्याय के लिए जो भी चाहिए सब कुछ इसमें रख के से बनाया है। चलिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। उत्पत्ति में देखिए, क्रिएशन, इसे बनाते हैं और बनाते वक्त एक एक करके इसे बनाते हैं।
जी।
पहले दिन उजियाला, यह अच्छा है कहाँ, है ना?
जी।
तीसरे दिन पेड़ पौधे घास, यह अच्छा है कहाँ।
जी,
चौथे दिन सूर्य चाँद और तारे, यह अच्छा है ये भी कहा।
हाँ वही कहते हैं। हाँ।
सब के बारे में कहा कि यह अच्छा है।
हम्म।
सिर्फ दूसरे दिन में हम देखते हैं कि अच्छा है ये नहीं कहा।
हम्म।
अभी चलिए इसे पढ़ते हैं।
हम्म।
छठा वचन पढ़ते हैं, उत्पत्ति एक छः यहाँ पर पढ़ते हैं। जल के बीच एक ऐसा अंतर हो कि जल दो भाग हो जाए, यानी जल के दो भाग हो जाए कहाँ। तब परमेश्वर ने एक अंतर बना के उसके नीचे के जल और ऊपर के जल को अलग अलग किया और वैसा ही हो गया, और वैसा ही हो गया। और परमेश्वर ने उस अंतर को आकाश कहा तथा सांझ हुई और भोर हुआ, इस प्रकार दूसरा दिन हो गया। यह अच्छा है इस तरह से नहीं कहा।
हम्म।
पहला दिन जब खत्म हुआ, परमेश्वर ने अच्छा है कहा, वचन पांच में।
जी।
पांचवें वचन में यहाँ पर और परमेश्वर ने उजियाले को दिन और अंधियारे को रात कहा तथा सांझ हुई फिर भोर हुआ, इस प्रकार पहला दिन हो गया। चौथा वचन, परमेश्वर ने उजियाले को देखा कि अच्छा है।
हम्म हम्म
यह है ना? बिल्कुल सही है। वचन दस, परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है।
जी।
देखिए, सब में अच्छा है कहाँ? क्यों इस दूसरे में अच्छा है इस तरह से नहीं कहा? गौर से देखे तो नूह के समय में उत्पत्ति अध्याय सात वचन उन्नीस में वो कैसे नाश किए गए देखे तो यानी आकाश के द्वार खोल दिए गए थे और वो पानी नीचे आकर वहां पर उस समय के सारे मनुष्यों को मार देता है।
सो तो इसलिए उन्होंने
ये न्याय करने के लिए तभी बनाया गया था।
हम्म
ये तो अच्छे के लिए नहीं है, ये लोगों का न्याय करने के लिए है। इसलिए परमेश्वर ने अच्छा इस तरह से नहीं कहा। मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि रचना करते समय परमेश्वर जानते हैं कि क्या अच्छा और क्या नहीं है। उसे बनाते समय उसका अंत भी लिखकर ही बनाते हैं।
हम्म
ये गंधक, आग और धुआं ये मिलाकर वो रखते हैं। इसका उपयोग करना या नहीं करना ये हमारा निर्णय है।
हम्म तो वो पैकेज में ही है।
जी हाँ, देखिए, एक पुलिस वाले के हाथ में सरकार बंदूक देती है, पर किसी को मारना है या नहीं ये तो उन्हीं के हाथों में है।
हम्म।
हथियार तो हैं, उपयोग करे या न करे ये उनका निर्णय है।
जब हम इस रेवलेशन चैप्टर नाइन को देखते हैं तो ये कितना डिटेल्ड है और एक्यूरेट भी है और गॉड्स नेचर भी इसमें बाहर आता है। ऐसी कुछ बातें रह गई थे रेवलेशन चैप्टर नाइन में, इसमें कौन सी बातें रह गई?
अब देखिए, यहाँ पर मुख्य विषय जो इन लोगों को मारने के लिए कारण बना है, ये उन चार दूतों के द्वारा लाया गया एक विषय है, वही हम देख रहे हैं।
जी।
अब हम यहाँ पर ये देखते हैं कि चार दूतों को बांधा गया था, तो घुड़सवारों की जो सेना थी वो 20 करोड़ की थी, इस तरह वचन 16 कहता है।
हम्म जी हाँ, टू हंड्रेड मिलियन।
जी हाँ, देखिए यहाँ पर ये वास्तविक रूप में क्या कहना चाहते हैं, अगर ये सोचे तो फाइनल वॉर के लिए सब एक साथ आ रहे हैं, तो उसके द्वारा घुड़सवारों की सेना जो लाई गई उसके बारे में कहता है।
हम्म
पहले नवे अध्याय में देखा है, टिड्डी के जैसे कहा गया है वचन तीन में, लेकिन वो टिड्डी नहीं, यह हम जानते हैं।
जी जी।
टिड्डी के बारे में वो डिस्क्रिप्शन है, वो कैसे दिखते हैं इसके बारे में बताया गया है।
नेचर, हाँ।
अब यहाँ पर देखिए, घुड़सवारों की सेना कहा, तो ये जो घोड़े थे वो कैसे थे? जो घोड़े मैंने देखे हैं उन घोड़ों के बारे में वो यहाँ पर इस तरह से कहता है। घोड़ों के बारे में कहते हुए वो क्या बताता है कि उनके सिर और पूंछ हैं, और फिर आगे बताता है कि वो कैसे दिखते हैं। ये जो घोड़े हैं उनके सिर सिंहों के सिर के समान थे, और आगे कहता है और उनके मुंह से आग, धुआं और गंधक निकलते थे। अब ये क्या होगा, यानी ये सब जो खोज रहे हैं, शायद हो सकता है कि अब तक वैसा कुछ भी ना हो, आने वाला हो सकता है।
हम्म जी
बड़ी बात क्या है पूछे तो 1943 में जब बम गिराया गया तो ऐसा बम है दुनिया नहीं जानती थी, किसी को पता नहीं था, अचानक से हुआ।
जी।
कभी भी एक बम को या फिर किसी हथियार को युद्ध होने पर ही उपयोग करते हैं, तब तक बताते ही नहीं कि हमारे पास है।
हाँ, उसे एक सीक्रेट।
ये एक सीक्रेट है। यानी देखिए, इस तरह से जो दिख रहा है, अभी की ही बात ले लीजिए, रोबो आर्मी अभी बनाई गई है।
हम्म।
हर एक आर्मी में रोबो का एक जमावड़ा बनाया, इंग्लैंड में है, और देखिए शायद भारत में भी इस तरह की आर्मी है। लेटेस्ट बात है, अभी अखबार में आई थी। ये यूएस में है, हर देश में है। रोबो आर्मी के बारे में देखें तो ये सब अलग-अलग हैं, कुछ मनुष्यों के जैसे हैं, कुछ जानवरों जैसे हैं। एक समय तो रोबो आर्मी का जमावड़ा होगा, जरा सोचिए। ऐसी रोबो आर्मी क्यों बना रहे हैं? ताकि जान की हानि कम हो। आमतौर पर जैसे सेना में लोग मरते हैं तो उनकी जान की हानि ना हो, इसलिए रोबो बनाए जाते हैं। एक बार जरा सोच के देखिए, रोबोटिक आर्मी होगी तो वो किस तरह की होगी सोचिए। ये जो घोड़े हैं वो तो देखने में घोड़ों के जैसे दिखते हैं, आंखें देख सकते हैं, सिर जो है वो सिंह के जैसे हैं, मुंह से आग, धुआं और गंधक बरसाते हैं। अगर हमारे हाथ में बंदूक है तो उससे आग और धुआं तो आएगा, सब जानते हैं। वैसे ही देखिए, आर्मी के टैंक लेकर जाएंगे तो जानते हैं कि इससे बमबारी करते जाएंगे, आग और धुआं उठेगा, और अगर न्यूक्लियर वेपन हुआ तो गंधक होगा। अब देखिए ये सब, ये जो आधुनिक दिनों के हथियार हैं, ये एक बड़े चिन्ह हैं। तो जब ये दूत की बात आती है तो बहुत से लोग क्या करते हैं, ये पूछते हैं, दूत ने जो कहा है वो आत्मिक क्यों नहीं हो सकता है?
हम्म।
क्या ऐसा कोई दूत नहीं आ सकता है क्या? दूत ही उन्हें खोलता है और धरती पर घोड़ों की ये सेना आती है।
हम्म।
अब उस दिन यूहन्ना ने ये सब देखा, टिड्डी को जब देखा तो वो हेलीकॉप्टर की तरह है, वो तो हेलीकॉप्टर को उन दिनों में जानता भी नहीं था। ये हमारे लिए हेलीकॉप्टर है।
जी।
उदाहरण के लिए गिद्धों के ऊपर से मैं उन्हें लेकर आया था। यशायाह में कहता है कबूतर की तरह उड़कर आने वाले कौन हैं? कबूतर की तरह आ रहे थे तो क्या वो उड़कर आ रहे थे? दूतों ने लाया नहीं, फ्लाइट में आए थे।
इसलिए तो लगातार अपडेटेड बुक कहते हैं ना।
अपडेटेड किताब फ्लाइट में आए थे। यशायाह वही तो देख रहा था। अब आज देखिए यहाँ तीसरे विश्व युद्ध में, अरमगेदोन युद्ध में 2020, 25, 30 में मसीह के आगमन के बाद 7 साल में होने वाली चीजों को 2000 साल पहले उसने देखा था। चाहे वो आत्मा में था लेकिन उसका दिमाग सही काम कर रहा था, उस हद तक जानता था, दिमाग में इतना ही आया, उसने ये सब आत्मा में देखा था।
हाँ, तो उसी लेवल पे वो
और वो जो है उन सब बातों का परमेश्वर हम पर अभी खुलासा करते हैं। तो रोबोटिक आर्मी केवल यही नहीं, योएल अध्याय 2 में अगर आप वचन 18 में पढ़े तो ये पाएंगे, रोबोटिक आर्मी में पुराने नियम में योएल ने बताया है।
ओल्ड टेस्टमेंट में।
पुराने नियम में यूहन्ना के 400 साल पहले ही बता दिया था। जो प्रकाशन पाया था वो रोबोटिक आर्मी थी, जैसे आज हम कहते हैं ऑटोनॉमस वेपन, इस तरह कहते हैं, यानी कुछ ऐसी चीजें हैं। और यही सब यहाँ पर यूहन्ना देख रहा था। तो यहाँ पर ये 20 करोड़ लोगों की बड़ी सेना है। तो सोच के देखिए, 20,000 की सेना को तैयार करने के लिए कितने तो भी देश उसमें जुड़े होंगे।
हम्म।
कौन से कौन से देश मिलने पर 20 करोड़ की सेना बनेगी?
चाइना के बारे में एक आर्टिकल में पढ़ा था, उस आर्टिकल में लिखा था चाइना का सपना क्या है, इस तरह से बताया गया। 35 करोड़ की सेना 350 मिलियन लोगों की सेना बनाए। उनके पास 130 करोड़ 150 करोड़ की जनता है। उनमें से 35 करोड़ लोगों की वर्ल्ड वाइड, यानी इन दिनों में अगर चाइना की लेटेस्ट खबरें आप पढ़े तो उसने 160 देशों को उधार दिया है, और जिनको उसने उधार दिया है अभी वो देश उसकी ओर आ रहे हैं, और हर देश में वो अपनी सेना को नियुक्त करना चाहता है। इस तरह से 35 करोड़ की सेना चाहता है। अंतिम वॉर यानी अर्मगेडन वॉर में हम देखते हैं एक सेना आती है, उससे युद्ध करने के लिए आने वाली सेना जो भी हो, 35 करोड़ की सेना, ये तो आसान हो गया।
हम्म।
अब शायद आप ये पूछेंगे कि चाइना हो या फिर भारत हो, ये सब इतने बड़े किस तरह से होते जा रहे हैं। Bible में स्पष्ट बताया है, भूमि पर जिस दिशा से सूरज उगता है उस दिशा से राजा आएँगे। शायद ईस्टर्न किंग्स, पूर्व के राजा, यानी चाइना को भी दर्शा सकता है। तो ये सब मिलते हैं और 35 करोड़ हो जाते हैं। और देखिए ये सब तो रोबोटिक आर्मी है, और ये सब तो न्यू टेक्नोलॉजी वेपन्स उपयोग करेंगे, और ये सब जो है वो हरमगदेन के युद्ध में अंत में जाकर खड़े हो जाते हैं, वचन सिद्ध रूप में बताता है।
हम्म।
अब हम जो उपयोग किए जाने वाले हथियार हैं उन्हें अच्छी तरह से देख नहीं पाते हैं। यूहन्ना ने पांचवी तुरही के समय इसे देखा था, यानी मिलिट्री हेलीकॉप्टर, ये सब कुछ हम देख पा रहे हैं, पर उसने ये नहीं देखे थे।
जी।
अभी ये आएगा और भी ज़रूर आएगा, क्योंकि जो भी परमेश्वर ने कहा है वो हो चुका है, तो इसके आने की संभावना है। तो देखिए इस तरह से अगला भयानक हथियार बनने वाला है। योएल ने कहा कि उसके सामने कोई मनुष्य टिक नहीं पाया।
हम्म।
कुछ ऐसा आने वाला है इस तरह से कहा। देखिए यहाँ एक समय तक हम ये सोचते थे कि हाँ सिंह का सिर सांप जैसे उसकी पूंछ है। अब टैंक को ही देखिए, टैंक के आगे का हिस्सा एक जैसे होता है, लेकिन पीछे देखिए वो बड़ा सूट होता है, पीछे से देखे तो पूंछ जैसे लगता है।
जी।
अनुमान लगा रहा हूँ, यानी ऐसे बहुत से विषय हैं जो अब तक आने के हैं।
जी हाँ।
तो देखिए यहाँ पर टेक्नोलॉजिकल जो प्रकाशन है हमें बताए गए हैं। सैटेलाइट का खुलासा दिया है, फ्लाइट का खुलासा दिया है, ये तो आ चुके हैं। कुछ लोग आज भी इसे नहीं मानते हैं, वो आत्मिक रूप में इसे देखते हैं, देखने दीजिए, गलत नहीं, लेकिन इसका प्रकाशन तो निश्चय ही हमें चाहिए, आज के समय में ज़रूरी है।
हम्म। बहुत से विषयों को हम इसमें अंडरस्टैंड कर सकते हैं, लेकिन कुछ बातों को हमारे लेवल पर अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हैं, तो मतलब कितना एडवांस्ड है ये हम समझ पाते हैं। Bible किस हद तक फ्यूचर और ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है ये स्पष्ट होता है। और इसमें हमारे पास सिर्फ एक और मिनट बचा है। इसमें हम इतने आगे बढ़ने के बाद भी अगर आप 21वीं वचन को अगर आप देखेंगे तो इस नौवें चैप्टर में इतना होने के बाद भी वो लोग नहीं बदले हैं। ऐसा जो विषय है बहुत दुखदाई बात है। इसे आप कैसे देख रहे हैं?
नूह के समय में उन लोगों का सबसे बड़ा पाप तो यही था, परमेश्वर कह रहे हैं, वैसे ही जैसे जल प्रलय आने के पहले वो खाते पीते थे, वो खाते पीते थे कहाँ है?
जी हाँ, समझ में नहीं आया। हम्म।
ये किसी को समझ में नहीं आया, लेकिन जिनमें परमेश्वर की समझ है उन्हें ये समझ में आया।
और जिन्हें परमेश्वर की समझ थी वो चले गए। ये उसके बाद हो रहा है, यानी इसके बाद जो भी थे ये तो परमेश्वर के बारे में थोड़ा बहुत समझते थे। जो परमेश्वर को नहीं जानते थे वे ही यहाँ पर थे।
हम्म।
तो उनके लिए परमेश्वर की ओर से इसका कारण क्या है? हमारे पाप ही तो कारण है ना। परमेश्वर ने हमें सौंपा है, इससे बाहर निकलना है, ऐसी सोच उनमें नहीं आई।
जहाँ वही, वो भी तो यहाँ दिखाई दे रहा है।
वही नहीं आया। अभी भी आप ले लीजिए, कुछ लोग ऐसे हैं जब परेशानी आती है तब कहते हैं हे परमेश्वर। कुछ लोग आप देखिए परमेश्वर को डांटते हैं, ओ परमेश्वर होता तो ऐसे होता।
हम्म।
वो यही सवाल पूछते हैं, इतने लोग मर रहे हैं, परमेश्वर देखकर चुप बैठे हैं, क्या आँखें नहीं हैं?
क्या उनकी आँखें नहीं है?
अब देखिए न्यूटन का लॉ भी ये कहता है हर एक एक्शन की रिएक्शन होती है।
जी हाँ।
For each and every action there is a opposite reaction.
reaction.
Newton ने पहले बता दिया है, मैंने ऐसा किया इसकी वजह से ये हो रहा है, इस तरह से वो नहीं मानते हैं।
हम्म।
परमेश्वर ने ऐसा क्यों किया, परमेश्वर ने इसकी अनुमति क्यों दी? परमेश्वर तो जज है, न्यायाधीश है, यानी तुमने जो किया उसके प्रभाव दिख रहे हैं। करने के पहले तुम्हें ये सब बता दिया था, तब भी तुमने नहीं सुना, उसे किया। इसे करने के बाद में पूछते हैं कि इसकी अनुमति क्यों दी है, यानी तुम पाप भी करते रहो और दंड भी न मिले, यही तो वो कह रहे हैं।
हम्म।
यहाँ के लोग ये ऐसे ही हो गए हैं और इसलिए उसे खोजे बिना ही चले गए।
धन्यवाद ब्रदर Jagan, हम बहुत कुछ सीख रहे हैं और हम जो कार्यक्रम कर रहे हैं इसे जनता को समझना है, अगले लेवल में जाना है। और कहा जाए तो रेवलेशन में जो लिखा है उसे अगर वो समझ लें तो उससे और चर्च से जो सीखते हैं वो दूसरों के साथ साझा करें। हम उसी के लिए कार्य क-, कर रहे हैं और लगातार हम इसे कर रहे हैं। और अगले एपिसोड में हम अगली कड़ी को देखेंगे। नाइन्थ चैप्टर को एक हद तक हमने समाप्त किया लग रहा है। Let's go to the tenth chapter. उसमें और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग डिकोड करने वाले विषय भी है। इस कार्यक्रम में आने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद।